रहायशी इलाकों में अक्सर इंसानों की अलावा पालतु जानवर ही देखने को मिलते हैं लेकिन अगर इंसानों की बस्ती में मगरमच जैसा कोई खतरनाक जानवर दिखाई दे जाए तो अफ़रा तफरी मत जाती है लेकिन मध्यप्रदेश के शिवपुरी में लगता है ये सबाम हो चुका है शिवपुरी नगर की सडकों और रिहाईशी इलाकों में अक्सर मगरमच चहल कदमी करते हुए नजर आते हैं ऐसा ही कुछ हाल ही में हुआ शिवपुरी के रिहाईशी इलाके में एक मगरमच निकलाया नगर चिंताहरन हनुमान मंदिर के पास ये मगरमच देखा गया स्थानिय लोगों ने बताया कि ये लगभग 7 फीट लंबा मगरमच था जिसे उन्होंने पकड़ कर खुद ही साइड में कर दिया जब स्थानिय लोगों ने मगरमच को देखा तो वन विभाग को सूचना दी लेकिन जब घंटों के इंतजार के बाद रैस्क्यू टीम नहीं पहुंची तो स्थानिय लोगों नहीं बिना सुरक्षा उपकरणों के मगर को तालाब के नस्दीक छोड़ दिया बताया जा रहा है कि पास ही में दो बड़े तालाब हैं जिन में हजारों की संख्या में मगरमच है वहीं से निकल कर ये मगर रिहाइशी इलाकों में पहुंच जाते हैं वहीं जब इसकी सूचना पुलिस को लगी तो ततकाल पुलिस की तीम भी मौके पर पहुंच गई में उनको बहुत बादरी दूँगा कि उन लोगोंने इस मंगर को रोक कर रखा पुलिस ने लोगों की बहादरी की तारीफ करते हुए कहा कि इन लोगोंने बहादरी से इसका सामना किया और कोई जणहानी नहीं होने दी समाचार प्लस के लिए शिवपुरी से आशीश पांडे की रिपोर्ट